देखते हैं, अभी से पहले हमने income and expenditure के अंदर कुछ इसके calculation सीखे हुए हैं, जैसे की subscription कैसे निकलता है, वो देख लिया, आपका stationary या कोई भी stock हो, उसका consume कैसे निकलता है, वो भी देख लिया, fund based accounting की बात करूँ, तो कौन सा हमारा liability में जाएगा donation और कौन सा income and expenditure में जाना चाहिए, वो भी देख लिया हमने, सिर्फ income and expenditure की बात करूँ, तो ये भी last class में हमने कर लिया, income and expenditure, अब हम तीनों पूरा, इसे बोलते हैं, full flies question, और ये chapter आपके इतना importance है, आपका November में exam है, 2020 में, become first year का, उसमें भी ये पंदरा नंबर का question आएगा, तो उस time में दुबारा, इसका advance point होगा सरिफ, आप ये सोचोगे कि उस time में starting से करार हूँगा, तो उस time में starting से नहीं होगा, इस से जब आप पर advance point होगा, तीन मेने में भी लेंगा, और पूरे book में total 10-12 chapter है, और वो भी ब जाओ, चाहे आप correspondence में जाओ, और चाहे जो बच्चे non college में जाना चाहिए, किसी में भी जाओगे, आएगा first term में, और आपका paper होगा November में ये December में, तो income and expenditure, basically, income and expenditure, opening balance sheet और closing balance sheet, ये सारी के सारी information जो हम prepare करेंगे, हमें घीवन होगा examiner के तरफ से, जो examiner देगा, receipt and payment देगा, जिसको मैंने cash book का नाम दे रखा है, recipient payment, और receipt payment के नीचे कुछ adjustment दे देगा, उस adjustment के help से पूरे question को हमें खतम करना है, हमारे syllabus में इतना ही है, इसका advance question first year में क्या आएगा, आपको income and expenditure दे देगा, और ये तीनों बनवा लेगा, वो हम first year में देखेंगे, सिर्फ आपका भी क्या आ सकता है, सबसे पहले तो यहाँ पर subscription आएगा, buy side में, और ये subscription हमें recipient payment में, receipt side में देखने को मिलेगा, और subscription में कैसे लिखना है, नहीं लिखना है, subscription के काफी सारे मैंने type बना के कराया है आपको, वो तो clear है बिलकुल, अब हमें सिर्फ income and expenditure से नहीं सोचना, हमें liability और balance sheet को भी सोचना है, यहाँ पर plus करते थे, दो point को, plus क्या करते थे, closing, outstanding को, और plus करते थे, opening, advance को, opening, advance को, और minus क्या करते हैं, minus करते हैं, opening, outstanding, और minus करते हैं, closing, advance, सबसे पहले समझने वाली बात है, यह minus plus तो कर लिया, लेकिन क्यूं करा हम पहले last class में देख चुके हैं इसके बारे में, अब समझते हैं, subscription जो हैं हमारे लिए income है, अगर income outstanding की बात करूँ, तो वो हमारे लिए asset है, लेकिन अगर subscription में, outstanding के बजाए, मैं बात करूँ advance की, तो वो हमारे लिए liability है, ठीक है, वो liability होगा, यानि advance में अगर हमें कोई income मिल जाता है, तो liability है, क्यूंकि हमें अपना liability complete करना है, लेकिन, अगर मुझे कोई, मेरा पैसा कमाया हुआ अभी तक मिल नहीं रहा है, या मेरा पैसा है, जो कि मिल नहीं रहा है, तो वो मेरे लिए क्या मानेंगे, asset consider करेंगे, अब यहां पर तो हमने treatment कर दिया, हमें साथ के साथ balance sheet में करना है, जायतर बच्चों का मैं देखता हूँ को पहले ये prepare करते हैं, फिर ये, फिर ये, उसका answer जल्दी से नहीं आता है, साथ के साथ prepare करना है, यहां से subscription में closing, outstanding, it means ये मेरा assets है, outstanding assets, और ये closing balance sheet में आएगा, subscription, opening advance, ये हमारा liability है, लेकिन ये opening balance sheet में, advance subscription, यानि जो closing से related है, closing balance sheet में, opening से related, opening में, opening, outstanding, outstanding है, subscription तो assets है, तो इधर आएगा आपका, subscription, सिर्फ subscription में लिखतोगे तो understandable है कि ये outstanding वाला है, और outstanding लिखोगे, तब भी समझ में आ जाएगा, इसके बाद closing advance, liability है, तो advance subscription, सिर्फ subscription लिखूँगा तब भी समझ जाएगे, ये liability है, ये चार जगा, देखो entry, एक तो income and expenditure के अंदर करेंगे ही, साथ के साथ opening balance sheet में भी जाएगा, और closing balance sheet में भी जाएगा, opening balance sheet में जो opening से related है, और closing balance sheet में जो closing से related है, अगर कोई still, यानि पिछले साल का बाकी, अगर अब भी कोई receive नहीं हुआ, तो इसके अंदर add कर देंगे, still outstanding के नाम से, और ये अब final जाएगा, कैसे question हो सकता है, मान लो total subscription था मेरा 50,000, जिसमें से 5000 पिछला था, include, और total पिछले साल का बाकी था 6000, तो 6000 में से 5000 तो मिली चुका, 1000 रुपे, still outstanding है, वो यहाँ add होगा, closing में, यहाँ पर total दिखाएंगे, outstanding, same ऐसे हमारा, हो सकता है rent के उपर, हो सकता है salary के उपर, तो मैं salary ले लेता हूँ, salary में भी दो चीज़े add हो जाएंगे, अगर है तो, क्या, same वो ही, opening, advance, और closing, outstanding, minus हो जाएगी दो चीज़े, क्या, opening, outstanding, outstanding, और closing, advance, तो दो चीज़े plus, और दो चीज़े minus, simple, अब यह income नहीं है, यह expense है, तो अगर expense की मैं बात करूँ, तो अगर expense outstanding है, तो it is liability, और यह advance है, तो it is assets, यह ध्यान रखना है आपको, अब बिल्कुल, कुछ बच्चे बोलते हैं, सर, income था, तो उसके अंदर भी क्या, opening, outstanding, minus हुआ, और खर्चे में भी क्या, opening, outstanding, minus होगा, बिल्कुल, concept तो वही है, कि हम इस साल में कोई भी पिछले साल से related income हो, चाये खर्चा हो, उसको नहीं दिखाएंगे, सिर्फ इसी साल के लिए बनाया जाता है, एक साल के लिए, अब यह opening advance, खर्चा advance हमारा क्या होता है, assets, तो opening advance में आजाएगा prepaid salary, prepaid salary, ओपनिंग advance में आगे हमारा prepaid salary, और इसके बाद देखा जाए, closing outstanding, तो यह liability है, outstanding salary, outstanding salary, थोड़ा ध्यान से आपको मैंने क्यूंकि बहुत सारे यहाँ पे ने abbreviation यूज किया है, OS, यह मैं CS लिख रहा हूँ तो closing, OP लिख रहा हूँ तो opening इसका मतलब, तो इसके अंदर अलग अलग लिखा है, minus यहाँ पे मैंने कर रहा है, opening outstanding, तो outstanding what, income या expense, expense है, तो outstanding expense मिन्स तो liability होता है, तो यहाँ पे लिखतेंगे outstanding salary, OS मतलब outstanding, outstanding salary लिख दिया, अब यह closing advance, closing advance मतलब what, prepaid, तो यहाँ पे लिख देंगे prepaid salary, closing में, तो देखो यहाँ यहाँ entry चला गया हमारा, अब सोचने आली बात है, मैंने कुछ points लिखा है, मैं एक बार फिर से explain कर दूँ, जो मैं advance लिखा है न, तो advance का मतलब उसको मैं prepaid भी consider करूँगा, अगर मैं advance लिख रहा हूँ, तो advance को मैं prepaid बोल भी सकता हूँ, ध्यान रखना यह, और अगर मैं outstanding बोल रहा हूँ, और यह किसी income के उपर कोई adjustment आता है, तो उस income पे adjustment तो income and expenditure में करेंगे, साथ के साथ उसका double impact देखना पड़ेगा, double impact कहा होगा, अब देखो, यहाँ, यह कौन सा side है debit, debit side है, debit में plus, यानि debit, तो दूसरी जगा कहा जाएगा, कहीं न कहीं debit में जाएगा, कहीं न कहीं कहीं क्या जाएगा हमारे debit में, तो देखो कहां आ गया, आपका assets में आ गया, ठीक है, अब यह फिर से again plus, हमारे क्या है, पहले ही क्या था यह, मैं दुबारे repeat कर रहा हूँ, opening, debit में plus हो गया, तो यहां तो debit कर दिया, तो दूसरी जगह हमें क्या करना पड़ेगा, credit करना पड़ेगा, कहीं भी करें, यह क्या है हमारा expense, तो advance है हमारा, तो debit करके मैंने, यह opening balance sheet का है, इसको मैंने debit किया, और दूसरा point देखा जाए, तो net में, खर्चे में debit करके मैंने कहां दिखा दिया, इस opening advance को, assets, एक मिन्ट अभी ध्यान देखना है, यह भी debit होता है वैसे तो, और यह liability हमारा क्या होता है, credit, double entry देखते हैं, तो salary हमारा था, खर्चा, खर्चे में मैंने कुछ advance add कर दिया, advance किस चीज का था यह, पिछले साल का, तो पिछले साल के balance sheet में आया होगा, तो पिछले साल के जो मैं balance sheet की बात करूँ, तो पिछले साल का जो balance sheet होगा, वो तो use हो गया, तो पिछले साल हमने assets में ही दिखाया होगा इसको, तो पिछले opening वाले को हम same sequence में ले जाते हैं last year के balance को क्या करेंगे अगर debit है तो दूसरी entry भी debit में जा रही होगी लेकिन current year वाले में ऐसे नहीं होगा current year की बात करते है closing outstanding यहाँ debit हुआ current year में क्या हो गया credit current year की बात करते है closing advance यहाँ पर क्या हुआ है बताओ यहाँ हो गया लेकिन यह जो दोनों जो opening वाले थे वो last year से related है last year में हो चुका है तो हम उस entry को बस यहाँ पर show करेंगे उसको हम change नहीं करते देखो यहाँ पर क्या है हमारा आप जब answer करोगे तो इस बात को mind में रखोगे तो आपकी accuracy बढ़ जाएगी बस यह क्या है हमारा debit तो double entry भी यह कहाँ जाएगा debit क्योंकि इस साल की entry नहीं है यह पिछले साल की entry है और यह opening क्या है हमारा बताओ यह credit अब भी कहाँ जाएगा दूसरी entry credit में जाएगा वैसे normal rule क्योंकि काफी बच्चे करते हैं depth में जब उसको सोचते हैं तो यह query आजाती है मेरे पास के sir double rule के हिसाब से तो एक debit होना चीए एक credit होना चीए लेकिन यहाँ तो debit debit ही हो रहा है यहाँ तो credit ही हो रहा है तो इसका मतलब क्या हम गलत सीख रहा है नहीं पिछले साल के balance को ठीक करने के लिए हमें same side में क्योंकि वो हमारा पिछले साल का balance था वो हो चुका होगा तो बस हम उसको show कर रहे है जो हमें debit और credit मैच करना होता वो current year के balance को देखना है सेम ऐसे इधर देखो subscription है closing outstanding यह क्या और credit और अब current year के तो कहां जाना चीए opposite side debit में आ गया कहां debit में आया यह रहा यह closing है इसके बाद opening advance क्या है यहां पर credit तो opening है तो पिछले साल भी कहां जाएगा credit में ही जाएगा और देखो credit में ही आया है ठीक है समझ रहे है इस बात को इसके बाद opening आपका क्या given है opening outstanding अब मैं opening outstanding की बात करूँ तो opening पिछले साल का यहां पर क्या करा है मैंने debit किया है तो वहां भी क्या जाएगा debit में assets में मिलेगा यहां पर मैं बात करूँ closing advance closing है यहां debit हो रहा है तो मुझे कहां मिलेगा यह closing का credit में मिलेगा तो पिछले साल वाला सरिफ हम एक helping account तो यह मैं account बोलू बस मैं यह बताना चाहता हूँ कि यह account हमारा working note है यह account मेरे answer का part नहीं है यह account क्या है working note लेकिन आपको इसको बनाना compulsory है opening और closing हमारा answer रहेगा यह और यह तो इस account बनाने का motive क्या है इस account का बनाने का motive है के मुझे capital capital fund निकालना और कोई दूसरा motive नहीं है अगर capital fund question में देगा तो मैं इसको देखूंगा अभी नहीं बनाऊंगा यह नहीं यानि इस account बनाने का working note सिर्फ एक ही purpose है capital fund और capital fund का कर क्या लेंगे उसको हम closing के अंदर बिना capital के तो business चलने सकता इसलिए ठेक है clear है अब देखो यह तो मैंने आपको income का बताया और यह आपको expense का बताया इससे related कुछ खर्चे और कुछ income हो सकता है अब मैं कुछ ऐसे assets बताऊँगा जो कि आपने पहले assets का नाम नहीं सुना जैसे कि book जब कभी भी आपको book दिया होगा book को inside में लिखना है और कई बार आपको assets recipient payment में payment side में मिल जाता है यहाँ पर अगर मैं book को लिखता हूँ payment में 1000 रुपए इसका मतलब है मैंने purchase किया है या फिर इसका मतलब हो सकता है मैंने creditor को paid किया है यह payment की entry शो कर रहा है कि आपने payment किया है तो दो ही बाते हो सकते अगर उधार पैसा होगा तो payment इसलिए किया होगा creditor को अगर उधार पैसा नहीं होगा तो आपने नया समान खरीदा है और यह वाली जो book है मैं वो book बात कर रहा हूँ जो opening में था यानि जो assets आपका fixed assets opening में होगा वो सारा का सारा कहां पे होगा और जो यह recipient payment में होगा उसको add कर देंगे purchase के नाम से purchase के नाम से और यह totally यहां पे दिखाएंगा अगर depreciation होगा तो then depreciation minus करके दिखाएंगे फिर से देखो एक बारा हमारा एक book मैंने example assets ले लिया तो अगर recipient payment में book दे रखा है तो वो purchase मानोगे अगर creditor का है तो creditor का payment होगा वैसे 99% मान लो purchase होगा तो recipient payment में purchase है और recipient payment में purchase होगा तो वो हमेशा मानना closing year के लिए पिछले साल के लिए नहीं है आप ये भी बोल सकते हैं उसर पिछले साल का purchase भी हो सकता है नहीं हमेशा जम्शन क्या रहता है जो fixed assets यहाँ होगा वो assets पहले नीचे आएगा और जब नीचे आएगा तो उसके बाद हम जोने purchase किया उसको add करेंगे अगर मैं यहाँ पर furniture लिख दूँ क्या इस furniture को कहीं और भी दिखाना है बिल्गूल furniture और इसके उपर depreciation हमेशा closing पर लगेगा अगर है तो हमेशा closing पर opening पर क्यों नहीं लगता क्योंकि अभी तो starting में debt थोड़ी लगा सकते हैं इसका date क्या होगा 1st April या 31st March of last year दो date हो सकता है इसका date क्या होगा 31st March of current year जो भी current year है अगर मैं यहाँ machinery लिखो तो बताओ क्या हमारा यह machinery double entry करेंगे दूसरी जगा double entry का मतलब यह मैं समझना है कि कहीं credit करेंगे नहीं दूसरी जगा क्या इसे ले जाएंगे ले जाएंगे यहाँ पर लेके आना होगा यानि एक point तो clear हो गया any fixed assets given in the opening balance sheet it will be automatically transferred in closing balance sheet यह तो confirm हो गया हमें अब liability की बात करेंगे अब कुछ और assets, cash का balance क्या इसे closing में लिखेंगे नहीं, यह change हो जाता है क्योंकि cash तो per day के इसाब से change होता है तो सिर्फ fixed assets ही इसमें transfer होगा current assets इसमें transfer नहीं होगा और यह cash का balance पता है कहां मिलेगा recipient payment में आपने देखा होगा two balance BD यह वो cash का balance है यह वो cash का balance होगा इसके बाद debtor क्या debtor नीचे आएगा हमारा बताओ debtor closing में जाएगा debtor जाएगा closing में नहीं जाएगा मतलब same नहीं जाएगा जाएगा तो लेकिन वो अपने वाला जाएगा same नहीं जाएगा अब debtor अगर मैं यहां पे लिखता हूँ में closing में हमारा same नहीं जाएगा debtor की जगापे मैं stock ले लेता हूँ क्योंकि debtor होगा general यह आपका stock ले लेता हूँ लेकिन जो machinery और furniture लिखा है, वो जो यहाँ पर वही value नीचे आएगा आपका, इसमें changes नहीं होगा, जो value दे रखा है, वही value नीचे आने वाला है, तो यानी अभी क्या point देखा हमने, कि जितने भी income है, उसके उपर adjustment होगा, तो liability में भी जाएगा, और assets में भी जाएगा, लेकिन फरक यह है, कि जो income दे रखा है, वो income outstanding है, तो दूसरी entry assets में, और अगर advance है, तो liability में, लेकिन खर्चा अगर outstanding है, तो liability में, और खर्चा अगर advance ह है, तो assets में, opening वाले का debit credit नहीं होता, opening वाले का debit तो debit ही, और जो closing का related है, उसका हमारा new हम वो करने जा रहे हैं, चलिए, इसके बाद, सारे assets जो भी है, वो सारा नीचे आएगा, लेकिन only fixed assets, current assets नहीं, अगर यहाँ investment है, तो क्या नीचे investment आएगा, बिल्कुल हाँ, investment long term वाल short term वाला नहीं आएगा, कौन से वाला आएगा, long term, अब इसके बाद मैं बात करता हूँ, बात मैं करता हूँ, suppose करो, यहाँ दे रखा है donation, donation for building, तो यह जो donation for building है, automatically यही amount closing में भी आएगा, donation for building, और अगर receipt and payment में दे रखा है, donation कि इदर मिलेगा, receipt and payment में, receipt करेंगे यह payment, receipt side, क्योंकि मिलेगा, तो उसको हम लिखेंगे add, अलग से और donation मिला, और इसे add करने का मतलब एक तो इधर लिख देंगे, और इसी में क्या करेंगे, add करके फिर final amount लिखते, clear, तो donation आगया, अब हम बात करते हैं, assets हो गया, liability हो गया, अब इन assets पर depreciation, तो depreciation किस पर लगेगा, हमारा opening यह closing पर, interest on investment, opening पर, closing पर, interest on loan, opening पर, closing पर, closing पर, जितने भी adjustment है, interest से related, या percentage calculate करने से related, हमेशा वो closing पर लगेगा, opening पर नहीं लगेगा, अब depreciation लिखना है, तो खर्चा है, two side में depreciation, अगर question में दे रखा है, और क्या हो सकता है, और हो सकता है हमारा rent, rent के बाद मैंने बताया था, electricity bill, इसके बाद हो सकता है, stationary, या तो पूरा ही stationary आएगा, अगर stationary का opening stock और closing stock है, तब तो consume निकालना पड़ेगा, चाहे opening और चाहे closing, लेखिन अगर stationary का, या medicine का, या bat bowl का, कोई भी opening और closing नहीं देता, तो माल लेंगे सारा का सारा use हो गया और सारा यहां लिख देंगे, सारा का सारा जब use हो गया, तो सारा का सारा हम यहां लिख देंगे, इसके बाद और क्या आ सकता है, इंकम के साइड में आ सकता है, आ सकता है locker rent, और इंकम में क्या आ सकता है, old newspaper sold, old newspaper sold, और क्या आ सकता है, interest receive on investment, तो interest receive on investment कैसे आएगा, हमेशा आपके साथ यह question में देखने को मिलेगा, एक तो interest वो होगा, जो कि आपको recipient payment में मिल जाएगा, और कहा मिलेगा receipt side में, और कुछ उस पर calculate करने को बोला जाएगा, जो कि accrued होगा, तो इसके अंदर plus करेंगे accrued interest, और उसकी double entry करेंगे, income क्या है, accrued का मतलब बाकी, तो income बाकी है, तो कहां जाना चीए, assets, assets में किस side, opening, closing, closing में जाएगा, closing में लिख देंगे हम accrued, बस और सारे खर्चे और भी हो सकते हैं, बहुत सारे और नोरोनियम हो सकता है, अब keep of field हो सकता है, अब keep of field हो सकता है, और loss on sale of fixed assets, fixed assets, यह हो सकता है, probability है, दूसरी बात करते हैं अब, आगे, आगे देखा जाए, तो यहां से हमें एक answer निकालना है, जिस answer को हमें closing balance sheet में लेके जाना है, इधर आएगा surplus, इसका दूसरा एक और नाम है, income over expense, income over expense, अगर आपका surplus आया, तो closing में आ जाएगा आपका, सबसे पहले जो हमारा capital लिख लेंगे, capital पता हो, चाहे ना हो, हमने लिख लिए capital अभी पता नहीं है, plus कर देंगे surplus, plus कर देंगे surplus, ठीक है, इसके बाद, इस side में balance आएगा, इस side में अगर balance आएगा, तो deficit, या फिर हम बोल सकते हैं, expense, over income, over income, और ये loss एक तरीखे का, तो loss हुआ तो क्या कर देंगे, minus कर देंगे deficit, अब एक ही question में दोनों चीज़ नहीं आ सकता, ये ध्यान रखना, अब opening balance है, opening balance sheet बनाने का main purpose, टोटल करोगे, और balancing figure आ जाएगा capital fund, then ये capital fund यहाँ आएगा, negative नहीं आ सकता, capital fund आपका positive यहाँ आएगा हमेशा, चूँकि negatively donation बगरा मिलेगा, assets is equal to liability, negative का मतलब हमर पास assets भी नहीं है, ठीक है, तो assets is equal to liability, अगर assets है, तो capital fund positive रहेगा, अगर assets ही नहीं है, तो negative नहीं रहेगा, अब इसके बाद, वो partners capital में negative होता है, यहाँ partner नहीं है, ये total और ये total हमारा equal आएगा, तो देखो, chances mistake के कहां कहां है, कहां कहां पे आप mistake करोगे, तो आपका answer नहीं आएगा, पहला mistake अगर surplus गलत है, तो answer नहीं आएगा, क्योंकि surplus यहाँ पे गलत जाएगा, totaling mismatch होगा, दूसरा answer, capital fund गलत निकालोगे, then फिर आपका answer match, नहीं होगा, अब सबसे पहले मैं बताओ, income and expenditure के गलत आने के, क्या reason है, depreciation यहाँ minus कर दिया, यहाँ लिखना भूल गए, दूसरा, investment पे interest निकालना भूल गए, जो common error करते हो बार बार, investment पे interest निकालना भूल गए, और लिखना भूल गए आप यहाँ पे, तो इस वज़े से आपका, यह match नहीं होगा, और capital fund क्यों गलत हो सकता है, आपने subscription में इस mistake कर दिया, आपको पता ही नहीं चला कि total subscription क्या है, और for the year subscription क्या है, तब ही आपका यह गलत होगा, अधरवाइस गलत नहीं होगा, दुबारा से मैं एक बार simple बताऊं language में, यह income and expenditure है, इस side में सारा का सारा expenditure, और इस side में सारा का सारा income आएगा, लेकिन income के उपर भी outstanding हो सकता है, और expense में भी outstanding हो सकता है, income पे outstanding assets होगा, और expense पे outstanding liability होगा, depend करता ही वो opening है या closing, अगर opening है तो कहां चले जाएगा, opening balance sheet में, closing है तो चला जाएगा closing balance sheet में, अगर मैं prepaid की बता हूँ, तो income पे prepaid liability और expense पे prepaid, expense पे prepaid क्या होगा, assets होगा, अगर opening है तो opening balance sheet में, closing है तो closing balance sheet में, जितने भी सारे fixed assets हैं हमारे पास, या fixed liability, long term liability, opening balance sheet में अगर है, तो उसको हम automatic कहां transfer करेंगे, closing balance sheet में, जब वो closing balance sheet में, अगर कोई भी adjustment दे रखा है, like depreciation, कौन से balance sheet में, closing, interest on loan, closing में, interest on accrued investment, किस पे होगा, closing से related होगा, बाकि outstanding और prepaid तो question में clearly बोलेगा, यह beginning of the year का है, या end of the year का है, वो question में simply होगा, अब बात करते हैं, stationary का, stationary जब आप यहाँ पे दिखाओगे, तो stationary consume निकालके यहाँ पे consume आएगा, अगर हमें opening stock और closing stock कुछ भी नहीं दे रखा, तो सीधा जो भी stationary होगा यहाँ आजाएगा, और यह stationary देखने को कहा मिलेगा, recipient payment के payment side में, ऐसे ही recipient payment के अंदर, बहुत सारे आपको donation भी मिल सकता है, जो कि मैंने यहाँ पे mention कर दिया है, subscription for government party भी हो सकता है, तो वो भी हमने यहीं पे लिखना है, तो यह पूरा format रहेगा, पूरे six marks का, पहले हमें सारे entry हमें एक साथ लेके चलेंगे, और यह हमारा income and expenditure, और एक number भी question आएगा, इसका nature के आईए बताएं, तो nature है इसका nominal, ठेक है, और यह हमारा balance sheet, assets and liability, ठेक है, clear है, अब एक बार पहले note करिए, फिर इस से rated एक question देखेंगे, बड़ा सा कोई आपके book में जो भी हो, उसके बाद फिर doubt लेंगे, पहले फटा फट note करिए आप, हाँ जी, board पर देखना, question number 42, board पर ध्यान दो आप, noting अभी बिल्कुल भी मत करना, पहले question करोगे, उसके बाद noting करोगे, question number 42, question में कहता है, two side में, अब ध्यान देना, आप board पर ध्यान देना, question number 42 में आपके, two side में सबसे पहले balance BD कहता है, और cash in hand और cash at bank, तो जो balance BD given है आपको, cash in hand और cash at bank, ये आपका opening balance है, cash का भी opening balance है, और bank का भी opening balance है, noting अभी बिल्कुल भी मत करना, पहले आपको board पर ध्यान देना है, तो opening balance, यानि मैं opening assets पर लिखूँगा, और यहाँ पर लिखूँगा cash balance, और bank का balance, और amount given है cash का balance, और bank के balance में, amount given है यहाँ पर, और amount given है, 10,000 और 21,900, 10,000, और 21,900, जो जो मैं word बोलूँ, उसको ध्यान से सुनना, क्या यह assets हमारे closing balance sheet में जाएगा, नहीं जाएगा, क्योंकि यह हमारा assets, current assets का part होता है, जो fixed assets होता है, वही हमारे closing balance sheet में भी जाएगा, entrance fee, entrance fee दो तरीके का होता है, एक होता है life members fee, और एक होता है normal, तो entrance fee जो है, वह हमारा normal income है, और life membership fee, वह आपका liability होगा, तो यहाँ पर सिर्फ entrance fee है, 25,500 income है, तो हमें income में लिखना पड़ेगा, buy side में, entrance fees, और 25,000, इसके बाद आगे देखते हैं question में, आगे क्या कहता है, subscription, subscription दे रखा है आपको 1,60,000, और यह subscription total subscription है, तो जब कभी भी total देगा, तो 1,60,000 हमें simple inside में, maximum adjustment आपका subscription पर होगा ही हर question में, अब legacy है, मैंने legacy के उपर, अब legacy आपका income भी हो सकता है, और legacy आपका liability भी हो सकता है, वो amount पर depend करता है, तो यहाँ पर सारा amount ज़्यादा है, बस मुझे legacy का amount थोड़ा कम लग रहा है, 16,500, तो मैं as a income treat करूँगा, और इसे note में भी लिखूँगा, यह नहीं के आपने समझ लिया, तो examiner को भी समझ में आ गया, note देना पड़ेगा, legacy, और legacy 16,500, legacy के हमारा 16,500, और इसके regarding note देंगे, note कहां देंगे हम, जो income and expenditure बना है, इसके नीचे, यह जहां final आपका answer खतम हो जाए, वहाँ पर note दे सकते हो, note में क्या लिखेंगे, we assume that legacy is treated as a income, हाँ जी, बताओ, देखो, जब भी कभी dispute, अरे दर, जब वो query पूछ रहा है, बता दो आप, बता दो, क्या पूछा दा पता है, क्या पूछा legacy है, नहीं पता, फिर चुप चुप सुन लो, काम आ जाए, अब examiner जो होता है, कुछ examiner बहुत expert होते हैं, वो बोलते हैं, answer की, answer की side करो, कुछ examiner क्या करते हैं, वो answer की के हिसाब से चलते हैं, दो type के examiner है, answer की जो होता है, उसके अंदर दोनों बाते, इसके answer दो होंगे, कि बच्चे का ये answer भी हो सकता है, और ये, वहाँ पर लिखा होगा, clearly, के legacy, liability भी हो सकता है, और आपका income भी हो सकता है, तो वो examiner चेक कर लेगा, वहाँ पर बिल्कुल, जो उनके पास answer की आता है, first room में आपका paper होगा, answer की होगा, तो वहाँ देखना आप, और उनसे answer की एक बार देख के review करना है, कि किस तरीके से उनके answer होते हैं, और जो expert है, उनको पता है, जिस बच्चे ने liability में भी चेक किया है, इसने liability मान लिया हो, वो फटा-फट चेक कर दे, तो आपका नुकसान नहीं होगा, अपनी तरफ से आप पूरा note देखे चलना है, ठीक है, इसके बाद, legacy के बाद, आगे देखते हैं question में क्या है, मैंने इसको income consider कर लिया, नीचे note लिख देंगे, note क्या लिखेंगे, मैं note लिख देता हूँ, note number one, we assume that, legacy, is treated, as liability, sorry, as income, तो examiner समझ जाएगा, कि ये मान रहा है इसको income, यानि ये liability हो सकता है, ये बच्चे को पता है, चलो, इसके अद life membership fee, तो life membership fee क्या होता है liability, अब ये होता क्या है, एक bulk में amount दे दिया जाता है, पूरे life के लिए, तो उसके बाद, वो कभी उसको कोई donation देता ही नहीं वो person, एक बार fee देता है, तो वो हमारे उपर एक तरीके सा liability बन जाता है, तो liability यहाँ भी और यहाँ भी, तो हमें जो भी liability assets recipient payment में मिलेगा, हमेशा closing से related, तो life membership fee, और ये amount दे रखा है हमें, life membership fee, इसके बाद, surplus from, आपका surplus from entertainment event, कोई event किया होगा, entertainment का, वहाँ से कुछ पैसा इसने कमा लिया, तो income है यह, surplus का मतलब, minus net करके बता रहा है, इसको दूसरे तरीके से भी दे सकते थे, इसमें कहा जा सकता था, के entertainment पे खर्च इतना हुआ, और entertainment पे receipt इतना हुआ, तो हम क्या करते हैं, खर्च को two side में दिखा देते, और receipt को buy side में, इसने net में दिया कि इतना surplus कमाया है, तो यह तो income ही हुआ हमारा, तो buy surplus, surplus from entertainment, और यह amount आया, 5600, देखो income side complete, एक एक करके करना है, मैं दोनों side लेके चल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ पहले income and expenditure बनाऊँगा, और फिर balance sheet, वो काम नहीं करना है आपको, आपको दोनों एक साथ लेके चलना है, अब payment side, rent, लेकिन, adjustment भी देख लेते हैं, एक बार, big link of the club, आपका, year the club के पास book है, assets है, furniture है, assets है, बाद में देखेंगे, subscription पे भी adjustment है, और आपका, आगे देखा जाए, तो six month का rent पे भी adjustment है, और इसके बाद, कोई adjustment नहीं, तो सबसे पहले rent ही है, तो rent पे adjustment है, तो इसलिए मैं इसे inside में लिखूँँगा, rent, और rent दे रखा है, 16,800, यह आगे rent, rent के बाद है आपका wages, wages पे कोई adjustment नहीं है, तो simple wages लिख दूँगा मैं, wages खर्चा है, wages आगे 24,500, आगे देखते हैं, आगे दे रखा है आपका electricity charge, इस पे भी कोई adjustment नहीं है, यह सब के आगे मैंने 2 लगाएं नहीं है, 2 लगाना है, हाला कि अब तो 2 हट गया है, लेकिन आपको फिर भी exam में लगाना है, और electricity bill आपका है यहाँ पे, 70,200, इसके बाद दे रखा है honoronium, honoronium क्या होता है, खर्चा होता है, honoronium क्या होता है, expense, और यह doctor वगएरे की fee है, तो यह आगे हमारा 7,200, नहीं, 43,500, इस पे कोई adjustment नहीं, मैंने पहले ही देख लिया है, उसके अध बुक है, तो बुक कैसे लिखेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पे बुक लिखूँगा, और इस पेस छोड़के मैं प्लस करूँगा, पर्चेज, जो आपके यहाँ पे बुक दे रखा है, उस बुक को, पेमिंट वाले बुक को, हम पर्चेज के अंदर consider करेंगे, और जो यहाँ बुक लिखूँगा, और वो ओपनिंग वाले को मैं एज़ेटेज उतारूँगा, तो यहाँ पे बुक पर्चेज किया, इसने 21,300, तो 21,300, इसके बाद देखते हैं, ओफिस का expense, यह तो normal खर्चा है, two side में, two office expense, खर्चे को expense में लिख दिया मैंने, और यह amount दे रखा, एक यहाँ पे भी assets है, एक यहाँ पे तो कौन से assets में, closing में, fixed assets, यानि हमारा fixed assets है, अब भाई fixed assets में fixed deposit है, fixed deposit, अब इस क्या करें के percentage है, तो हम भी percentage quote करेंगे हम पे, percentage है 3%, और इस पे 3% fixed deposit है हमारा, 80,000, इस 3% का मतलब पता ही कह है, इसके उपर 3% का ब्याज bank वाला हमें देगा, और bracket में जो date given है, इस date का मतलब है कि यह fixed deposit मैंने करा इस दिन पे है, तो मुझे ब्याज मिलेगा जो साल के end में, 6 मन्त का वो outstanding रह जाएगा, वो हम अभी जब final करेंगे तो देखेंगे, इसके बाद balance CD, balance CD किसका, cash का balance, तो मैं यहाँ पर cash का balance लिखूँगा, और bank का balance लिखूँगा, अगर आप simply, एक format में process से करोगे, तो कभी answer गलत नहीं आएगा, अगर आपने कोई shortcut अपनाने की कोशिश की, जल्दवाजी करी तो समझ लो, आपका गलत आने के chances बढ़ गए, adjustment देखते हैं, beginning of the year, club book, beginning मतलब opening में, 2,00,000 रुपे का book है, तो opening में book है, तो opening balance sheet में आएगा, 2,00,000 रुपे, यह fixed assets है, तो इसको यहाँ भी लिखेंगे, मैंने book के जगह देखो, जगह छोड़ा हुआ है, 2,00,000, total मेरे पास हो गया, 2,00,000, 21,300, ठीक है, इसके बाद, furniture opening में 85,000, तो मैं यहाँ भी furniture लिखूँगा, 85,000, और मुझे इसे closing में भी लिखना पड़ेगा, क्योंकि fix हैए, 85,000, इसके बाद, subscription is area, beginning of the year, पिछले साल का outstanding, तो opening, outstanding minus, outstanding, opening, opening, outstanding minus होगा, 35,000, और जो opening, outstanding minus हुआ, यह हमारी double entry, पिछले साल का है, यह debit है, तो यहने पिछले साल का assets होगा, और यहाँ लिखेंगे opening, outstanding, और यह आगे है 35,000, आगे कहता है, end of the year का 45,000, इसी साल का बाद की 45,000 है, वो क्या होना चीए, add होना चीए, तो closing, outstanding, 45,000, और यह closing, outstanding है, तो यह कौन से balance sheet से related है, closing, और assets या liability, asset side, यहाँ लिखूंगा मैं closing, subscription, या closing, outstanding, सरफ subscription भी चल सकता है, आग, closing, outstanding है, लिखा मैंने opening subscription लिख देता हूँ, subscription, और यह amount है, 45,000, चलिए, आगे कहता है, end, six month rent, due, both beginning, and end of the year, opening में भी हमारा बाकी, छे महने का है, और closing में, कितने महने का, छे महने का, amount यहाँ पे हमें mention, नहीं करता, both beginning और end, तो इसका मतलब, जो यह subscription होगा, यह पूरे साल का होगा, जब beginning और closing बोल रहे हैं, तो पूरे साल का होगा, तो हमारा पिछले साल का जो बाकी होगा, वो होगा, इसमें से check कर ले थे हैं, 16,800, divided by 12, into my six, यानि यह कितने महने का गया, किसी को doubt, beginning में बाकी है, opening में, तो minus करो opening, opening outstanding, क्या, rent, minus करो, कितने amount का, 8,400, closing, closing outstanding, लेकिन कुछ बच्चे, shortcut वाले बोलते हैं, सर इससे अच्छा नहीं करते हैं, तो फिर marks भी आपके cutting इसमें, ध्यान रखना, net result हमारा 16,800, show करना है, अब opening outstanding खर्चा है, तो liability है, तो opening outstanding, आउट्सेंडिंग, rent, 8,400, अगर closing outstanding है, तो यहाँ पर आ जाएगा, closing outstanding rent, और ये भी आएगा 8,400, अब देखो ये, यानि आप बोलते हो, सर इसको minus plus नहीं करें, तो चल जाएगा, result तो वही आए, तो आपके marks कटेंगे, exam के अंदर, आपको दिखाना पड़ेगा, कि opening में ये, outstanding था, closing में ये, और ये निकाला कैसे, कहीं भी दे नहीं रखा, तो 6 मैने बोलता है, तो मैंने मान लिया, कि ये पूरा, 16,800, 1 साल का ही है, तो उसको divide कर दिया, मैंने 6 by 12, और हमारा ये 1 by 2 भी कर सकते हैं, अब और को information देखते हैं आगे, और आगे कहता है, prepare, इसके बाद आगे कहता है, prepare income and expenditure club, year ended 31st March, its balance sheet, after the writing of, आगे और है adjustment, कहता है, writing of 5,000 and 11,300, 5,000 furniture को कम करो, और book को 11,300 से कम करो, तो less depreciation, 11,300 और furniture, मैंने अंदर लिखा है furniture, अब यहाँ से मैं card देता हूँ furniture, 85,000 बोलता है, furniture को कम कितने से कर दो, less depreciation, 5,000 से, इसकी double entry, अब यहाँ पर आया है, तो इसे two side में लिखेंगे depreciation, depreciation on furniture, depreciation on furniture, 5,000, और depreciation on, on book, तो देखो, इस question में last में बताया है, हमें पता भी नी चला था कि यह adjustment भी है, last में इन्होंने बताया है बिल्कुल, यानि requirement के बाद, तो ऐसा भी question हो सकता है आपके exam में, अब कोई information हमारा pending नहीं है, तो अब हमें simply क्या करना है, सिर्फ answer निकालना, answer पर focus करना है अब हमें, तो यहां से देखा जाए, 16,000 माइनस 35,000 और प्लस 45,000, 17,000 यहां तो deficit आएगा यह surplus आएगा, जो मुझे लग रहा है यहां पर, 1,60,000 है वो, 161, surplus यह deficit, surplus ही लग रहा है, यह 20,86,00, 20,86,00, यहां पर लिखेंगे, अगर आता है तो मैं surplus लिख दूँगा, माइनस 16,800, माइनस 24,500, और यह 55,300 आ रहा है, 55,000, 56,000, 500, अच्छा, interest का point रहे गया हमारा, कहां गया interest, जब भी अब लिखना आगे से, इस पर star बना लेना, अब 6 मैने का लगेगा इस पर, क्योंकि October में करा था, तो October के बाद, अब मैं एक बात आप से पूछना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने October में किया था, इस date पे, इस date पे मैंने 80,000 रुपे investment किया, और मुझे 3% के इसाब से ब्याज मिलेगा, तो मैं November, December, January, February का ब्याज लूँ, या April, May, June, July का ब्याज लूँ, छे मैने बोल दिया, ये वाला छे मैने या अगले वाले छे मैने, आगे वाला 6 मन, ठीक है, यानि आपका October, November, December, इसका, 6 मन का आपका 3% के इसाब से क्या जाएगा, 12,00 रुपे, तो by accrued interest, accrued interest, 1200, और ये double entry कर देंगे, यहाँ पे accrued interest, एक doubt और बच्चों का आता है सर, इसे investment में fixed assets में नहीं जोडेंगे, कि मर जी है, जोड़ दो या लग से दिखा दो, तो इसमें 1200 और एड कर दें, date इतो दे रखी है, नहीं दे रखी तो पूरे साल की देंगे, assumption लेंगे कि starting में ही कर दिया है, minus 16,800, चपन अजार पांसो, चपन अजार पांसो, ठीक है, अब इसको क्या करना है, capital पहले से लिखा हुए, plus surplus, board पे ध्यान दो, 56,500, plus surplus, अब surplus यहाँ plus करना है, और यहाँ पे balancing figure निकालेंगे, 10,000, 21,900, 2,85,000, और 3,500, 3,20,400, total है यह, answer नहीं है, 3,20,400, minus 84, तो 3,12,000, यह answer आपको book में दे रखा होगा, 3,12,000, अब simply इसमें plus कर देते हैं, 56,500, 368, और 500, अब plus 25,000, और 8,400, यह आगया, 4,0, 1,9,00, इधर का total देख लेते हैं, अगर 2,00, 2,10,000, प्लास 80,000, 2,000, 24,200, same answer आ रहा है, 4,0, 1,9, double 0, तो देखो, सबसे पहला, इसका अगर मैं करने का बताओं, तो सबसे पहले, तो question जो आपका होना चाहिए, करोगे, तो conscious, यानि एकदम बिलकुल ध्यान से करना है, आपको पूरा concentrated question पर होना चाहिए, कौन सा entry कहाँ transfer हो रहा है, नहीं हो रहा है, maximum गलती कौन सा करोगे, जो मैंने एक गलती करा, interest, दूसरा depreciation देना भूल गए, यानि जो adjustment है, उसको double entry करना, अगर आप भूल जाओगे, तो answer नहीं आएगा, अगर एक भी कहीं भी mistake करोगे, तो सारा गलत होगा, छे number का question है, जिसमें से 3 number का ये है, और 1 number का ये है, और 2 number का ये है, आपके exam के अंदर, इस तरीके से define होगा, अगर ये गलत है, तो ये automatic, और ये भी गलती माना जाएगा, ये तो फिर भी सही हो जाएगा, ये तो definitely आपका गलत होगा, ठीक है, अब note करो, आपके book का question कौन सा था ये, question number, 42, question number 42, note करिये, फटा-फटा,